दोस्तों Ola Electric, हालांकि इस कंपनी को इंट्रोडक्शन की कोई रिक्वायरमेंट नहीं है, इस कंपनी के बारे में हर कोई जानता है। ये वही कंपनी है जिसने सबसे कम स्पैम में नंबर वन कंपनी बन के बताया है EV two wheeler scooter category में और टू व्हीलर कैटेगरी में। एंड ट्रस्ट मी भाई, इनके पोर्टफोलियो में बहुत सारी गाड़ियां हैं। पहले तो सिर्फ दो गाड़ियां थी, बट अभी के टाइम में पांच गाड़ियां हो चुकी है। ola s1x में दो model, two kilowatt hour and four kilowatt hour, उसके बाद ola s1x plus जिसमें three kilowatt hour battery pack है, then ola s1 air, then ola s1 pro gen 2। ये सारे पोर्टफोलियो में गाड़ियां है। बट अभी मैं इसके बारे में बात नहीं कर रहा, मैं बात कर रहा हूं कुछ और जिसके बारे में, जिसके बारे में ऑलरेडी आपने थंबनेल पे देख लिया है और उसको क्लिक किया है इसी कारण से क्योंकि आपको जानना है कि क्या है और क्या आ रहा है। वेल, ola कंपनी अब पोर्टफोलियो में कुछ नया करने वाला है, गियर अप कर रहा है कुछ नया लाने के लिए, और वो जो चीज होने वाली है that is autorickshaw. हाँ, ola का autorickshaw आने वाला है, एक नया पोर्टफोलियो एक नई गाड़ी के साथ आने वाली है और इसके साथ में एक बाइक भी वो लाने वाले हैं। अब ये कितने दिन में आने वाला है आप लोग का ये सवाल होगा। Well, within two to three weeks के अंदर ही आपको इन चीज के ऊपर अनाउंसमेंट मिलने वाला है। हालांकि कंपनी ने बोला है कि हम इनोवेटिव अप्रोच करना चाहते हैं टूवर्ड्स सस्टेनेबिलिटी मोबिलिटी सॉल्यूशन पे, इसी कारण से वो ola का autorickshaw ला रहे हैं। और मैं आपको बता दूं, वैसे ये ऑलमोस्ट फाइनलाइज्ड हो चुका है कि autorickshaw ola की तरफ से आने वाला है। वो ऑलरेडी टू व्हीलर्स में तो भाई पूरा कब्जा करके रखे हुए हैं कि भैया मार्केट शेयर सबसे ज्यादा है, बट वो कमर्शियल में भी अब वो चाहते हैं सबसे बड़ा जो मार्केट शेयर हो वो उनका हो। ola तो भाई ब्रांड बनता जा रहा है, कमर्शियल पर्पस में भी ये गाड़ी ला रहा है, एक autorickshaw ला रहा है, तो ऑलरेडी मार्केट में महिंद्रा, उसके अलावा भी बहुत सारी कंपनियां हैं जो electric scooter सेल कर रहे हैं थ्री व्हीलर में। अब ola कंपनी अपनी autorickshaw लाते हैं तो मार्केट में थोड़ी सी तो हलचल होने वाली है। वैसे भी आने वाले समय में इनका आईपीओ आने वाला है और उसकी प्रिपरेशन चल रही है काफी समय से, और ये अनाउंसमेंट उसी चीज को थोड़ा सा और हेल्प करने वाला है। और साथ में एक बाइक भी ये लॉन्च करने वाले हैं काफी जल्द। अनाउंसमेंट तो दो से तीन वीक के अंदर आपको मिल जाएगा और उस अनाउंसमेंट में एक इलेक्ट्रिक बाइक के बारे में भी बताया जाएगा। हालांकि कंपनी ने चार बाइक को शोकेस किया था, बट उसमें से कोई एक इलेक्ट्रिक बाइक आने वाली है, बट वो कौन सी आने वाली है ये अभी तक कंफर्म्ड नहीं है। अब आती है सबसे इंपॉर्टेंट चीज, ये जो autorickshaw है इसका नाम क्या होने वाला है। ये जो autorickshaw होगा इसका नाम रखी है Ola electric company, that is Raahi. Raahi यानी ट्रैवलर। हाँ, इस नाम से Ola Electric autorickshaw लाने वाला है इंडिया में कमर्शियल पर्पस के हिसाब से। वेल, ये जो नए व्हीकल के आसान लॉन्च से कंपनी डिफरेंट डिफरेंट पोर्टफोलियो में अपने गाड़ियों को ला रहा है, और ऐसे में भाई एक्चुअल में ola के पोर्टफोलियो में बहुत सारे ऑप्शंस हो जाएंगे, कमर्शियल पर्पस के हिसाब से, प्लस बाइक के हिसाब से, प्लस टू व्हीलर स्कूटर के हिसाब से ऑप्शंस बहुत सारे हो जाएंगे। ऐसे में जो कंपनियों की वैल्यूएशन होगी, कंपनी का जो एक्चुअल में अस्तित्व होगा वो काफी अच्छा हो जाएगा। एंड ये काफ़ी इंपॉर्टेंट है। देखो स्कूटर के भरोसे कोई भी कंपनी नहीं रह सकती, बट ola कंपनी इस चीज़ को समझ चुकी थी काफ़ी पहले ही, इसी कारण से वो डिफरेंट डिफरेंट प्लेटफॉर्म्स पे ऑलरेडी काम कर रही है। जैसे कार पे भी काम कर रही थी, देन बाइक, देन स्कूटर, अब थ्री व्हीलर autorickshaw पे भी काम कर चुकी है। लगभग कुछ दिन के अंदर ही आपको अनाउंसमेंट सुनने को मिल जाएगा।
तो दोस्तों आज ही ये अपडेट आया था तो मैंने सोचा आपको फटाफट से बता देता हूँ। आई होप आपको ये वीडियो अच्छा लगा। अच्छा लगा तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब जरूर करिएगा। मिलते हैं अगले वीडियो में, बाय बाय।